हेलो दोस्तों, welcome to Cyber Tech और मैं हूं आपका दोस्त Ijaz shah. फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं एक ऐसा टोकन जो कि मतलब इसी बुल रन के अंदर may be Shiba Inu next Shiba Inu बन जाए, नेक्स्ट पेपे बन जाए, नेक्स्ट फ्लोकी इनू बन जाए। इस चीज़ के चांस यहां पर मौजूद हैं कि थाउजेंड्स ऑफ द परसेंट उसका प्राइस या फिर लैक्स ऑफ द परसेंट उसका प्राइस बढ़ जाए। वीडियो आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, देखना कंटिन्यू कीजिएगा ताकि आप तक पूरी इंफॉर्मेशन पहुंचे, आप समझ पाएँ। अगर यहाँ पर मार्केट के अंदर भैया आप आए हैं और आप चाहते हैं कि यहाँ से आपको प्रॉफिट्स मिले तो आपको चीजें जो है वो सही से टाइम मतलब देखकर देखनी समझनी पड़ेंगी ना। ये तो हो नहीं सकता कि आप जो है वो किसी वीडियो को या फिर किसी आर्टिकल को या फिर आप चार्ट्स को पाँच मिनट भी देने के लिए तैयार ना हो, समझने के लिए तैयार ना हो, सीरियसली किसी चीज़ को लेना और आपको बनाने हो यहाँ पर लाखों डॉलर। दोस्तों ये चीज़ ज़्यादा रिस्की हो जाती है, इसलिए कहता हूं कि आप इन्फॉर्मेशन जो है वो यहाँ पर पूरी हासिल किया करें। अच्छा, उसके अलावा यहाँ पर हम बात करने वाले हैं दोस्तों Shiba Inu एंड बोन पर भी। Shiba Inu को भी देख लेंगे, बोन को भी देख लेंगे। बोन के पास एक न्यू यहाँ पर चांस पैदा हुआ है कि उसका प्राइस बहुत ज़्यादा थाउजेंड्स ऑफ द परसेंट यहाँ पर वंस अगेन जो है वो बढ़ जाए। वन थाउजेंड परसेंट तक चांस अभी तक बोन के अंदर दोस्तों मौजूद है कि उसका प्राइस बढ़े, ठीक है, किसी भी वक्त ये सीन हो सकता है, तो इसलिए आप जो है वो यहाँ पर देखना कंटिन्यू कीजिएगा। चलते हैं अपने टॉपिक पर। सबसे पहले वही कॉइन जो है जिसके बारे में मैंने अभी थोड़ी देर पहले बात की, वही आपके साथ शेयर करूंगा, ठीक है। मतलब कोई भी लंबी चौड़ी वो मुझे यहां पर फेंकनी नहीं है, कुछ भी नहीं करना। आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों what is W I F यहां पर लिखा हुआ है और ये वेबसाइट मतलब उनकी अपनी ही है। ये भैया वाइफ हेड के नाम से एक नया कॉइन आया। मजे की बात यह है कि Binance ने इसको अपने पास लिस्ट कर दिया कुछ दिन पहले। फिर उसके बाद जब मैंने इसकी जब लॉन्चिंग देखी, इसकी जो सप्लाई है वो देखी, फिर इसकी प्राइस का जो बढ़ना है, मैंने कहा कि भैया ये Binance पर आ गया है तो उसके बाद बहुत ज़्यादा कोई इसका प्राइस बढ़ गया होगा या ये कुछ ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ कि आप इसका प्राइस जो है वो किस तरह से चल रहा है, मूव कर रहा है। ये ज़रा आप कॉइन मार्केट के पर जो है वो देख लें खुद ही। ऑल टाइम का चार्ट कर देता हूँ। यहाँ पर आप देखें 0.17 पर इसकी जो है वो यहाँ पर लॉन्चिंग हुई है कॉइन मार्केट के पर। तो उस हिसाब से अगर परसेंटेज वाइज देखेंगे तो भैया ये आपको ग्यारह सौ निन्यानवे परसेंट जो वो बढ़ा हुआ नजर आएगा कि 1199 परसेंट, मतलब ऑलमोस्ट कोई 1200 परसेंट इसका प्राइस बढ़ा हुआ है। और इस वक्त ये चल रहा है 2.18 डॉलर पर। ये प्राइस के अंदर इसके जो है वो सर्ज आया है। यहां पर आप देख सकते हैं कि भैया ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फरवरी 2024 का यहां पर आप दिखा, आपको मैं दिखा रहा हूं। उसके बाद से आहिस्ता आहिस्ता करके जो है वो प्राइस इसका जो है वो बढ़ा है। यहां पर थोड़ा कम भी हुआ, नीचे भी आया, एक डॉलर तक भी करेक्शन इसने करी है यहां पर। उसके बाद प्राइस जो है वो वापस ऊपर चला गया। करेक्शन हो ना हो, लॉन्ग टर्म के अंदर मतलब आप इस पर नज़र रखें, अगर आप अभी भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं तो भी मतलब सही है, लेकिन अगर आपको ये सस्ते में मिलता है तो और भी अच्छी बात है। ट्रेडिंग वॉल्यूम भी इसका जो है वो Binance पर अच्छा चल रहा है। यहाँ पर आप कॉइन मार्केट कैप पर जो है वो इसकी टोटल मार्केट कैप देख लें, मतलब कुछ ही दिनों के अंदर टू बिलियन से ज़्यादा इसने अपनी मार्केट कैप यहाँ पर बढ़ा दी है, बना दी है। और वॉल्यूम जो है वो 24 आवर का यहाँ पर ट्रेडिंग वॉल्यूम जो है वो इसमें इंक्रीज हुआ हुआ है 23.60%, और वॉल्यूम यहाँ पर दोस्तों चल रहा है कोई 64 करोड़ से भी ज़्यादा, तो कोई तकरीबन 68 करोड़ तक जो है वो यहाँ जा चुका है। तो अच्छा खासा ट्रेडिंग वॉल्यूम भी है, ट्रेडिंग करके आप पैसे ज़रूर बना सकते हैं। लेकिन लॉन्ग टर्म में मेरा ख्याल है कि कोई जो कॉइन है, कॉइन बेस या फिर Binance पर आता है तो उस वक्त अगर जंप अप वो ना भी करे तो मार्केट की कंडीशंस जब अच्छी हो जाती हैं तो उसके बाद एक अच्छा खासा जंप वो कॉइन कर सकता है। इसकी एक बहुत बड़ी मिसाल जो है वो फ्लोकी इनू भी आपके पास है। उसके बाद रिसेंटली पेपे कॉइन जो है वो भी आपके पास एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। आप देख सकते हैं कि जब ये लॉन्च हुए थे दोनों Coin Binance पर तो उसके बाद इनका प्राइस जो कुछ ज़्यादा ऊपर नहीं गया था, लेकिन थोड़ा ही बुल रन जब यहाँ पर शुरू हुआ है तो ट्रेडिंग वॉल्यूम उनका देख लें, उन्होंने न्यू हाइज जो है वो यहाँ पर बनाना शुरू कर दिए हैं। और जो ये Dogwifhat है, ये कॉइन जो है ये भी बिल्कुल ऐसा ही कर सकता है। और यहाँ पर मतलब दो बिलियन डॉलर इसकी मार्केट कैप चल रही है, लेकिन ये चार पाँच बिलियन डॉलर तक किसी भी वक्त जा सकती है। एक यहाँ पर सस्ते में मिलता है फिर तो एक अलग बात है। ये इंट्रोडक्शन हो गया। अब जो है वो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा Shiba Inu को देख लेते हैं, उसके बाद हम जाएंगे बोन पर और बोन की न्यूज़ आपके साथ शेयर करता हूँ। ये आप देख सकते हैं कि Shiba Inu का प्राइस दोस्तों आज के दिन के अंदर जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो इसने वापस जो है वो थोड़ा जाने की कोशिश की, zero point four time zero three eight तक गया, लेकिन उसके बाद वापस यहाँ पर करेक्शन हो रही है। मेरा ख्याल है कि कुछ वक्त के लिए यहाँ पर एग्जॉशन होगी और फिर प्राइस जो है वो वापस ऊपर जा सकता है। अगर ऊपर जाता है तो zero point four time zero four six तक जा सकता है। बिटकॉइन पर बड़ा डिपेंड कर रहा होगा, मार्केट कंडीशंस पर बड़ा डिपेंड कर रहा होगा। अगर मार्केट कंडीशंस इसी तरह से बुलिश रहती हैं और पॉजिटिव रहती हैं तो मेरा ख्याल है कि new all time high Shiba Inu के अंदर हमें देखने को मिल सकता है। और मेरा ख्याल है कि Shiba Inu को इससे कोई भी नहीं रोक सकता, because 2021 को जब हम हिस्टोरिकली देखते हैं तो Shiba Inu के पास उस वक्त दोस्तों ना गेम था, ना ब्लॉकचेन थी और ना ही मेटावर्स का प्रोजेक्ट था, ना ही दोस्तों इवन शिबा स्वैप जो है वो था। लेकिन फिर भी यहाँ पर उसने बहुत बड़ी बड़ी मार्केट कैप जो वो अक्यूमुलेट की और यहाँ पर रिकॉर्ड जो है वो तोड़कर उसने रख दिए। इस वक्त इकोसिस्टम के अंदर बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं। Shiba Inu के इकोसिस्टम की मैं बात कर रहा हूँ। टीम डेवलपर्स यहाँ पर बहुत बड़े काम जो है वो कर रहे हैं। शिबरियम की ब्लॉकचेन पर प्रोजेक्ट्स आना शुरू हो गए हैं, इसलिए यहाँ पर हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि ये बुल रन जो है वो न्यू ऑल टाइम बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है Shiba Inu को। बोन की प्राइस को देख लेते हैं तो बोन के अंदर दोस्तों एक्चुअली ये आप देख सकते हैं इस वक्त 1.15 पर इस वक्त जो है वो इसका प्राइस राउंड अबाउट कोई चल रहा है। न्यूज़ एक्चुअली आज के दिन के अंदर ये आई है कि Binance इसको अपने पास पॉसिबली लिस्ट कर सकता है। Binance ने मतलब एक जो है वो ट्वीट किया है कि मुकाबला रखा है कि भैया आप वोटिंग दो, वोट करो कि किसको हमें लिस्ट करना चाहिए Binance फ्यूचर्स के अंदर, ठीक है। स्पॉट की बात नहीं हो रही, फ्यूचर I don't know मतलब ये किस तरह से उसको देखेंगे, लेकिन वहां पर जो ट्रेड है वो फ्यूचर की बात है। तो बिटेंसर और बोन और बेबी डॉज वगैरह में मुकाबला रखा गया है, देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन यहाँ से एक चीज़ ज़रूर है कि बोन उस लाइन में ज़रूर लगा हुआ है कि Binance जो है वो उसको लिस्ट करे। अगर लिस्ट करता है तो बोन एक बहुत बड़ी मार्केट कैप यहाँ पर लेकर आएगा। अच्छा, आप देख लें कि इस वक्त बोन की जो मार्केट कैप है वो क्या चल रही है, ओनली 26 करोड़ 26 करोड़ यहां पर दोस्तों इसकी डॉलर्स की मैं बात कर रहा हूं, 26 करोड़ डॉलर्स इसकी मार्केट कैप है। थोड़ी देर पहले मैंने Dogwifhat जो है वो आपको दिखाया, न्यू मीम कॉइन है और वो लॉन्च हुआ है, उसकी जो मार्केट कैप है वो 2 बिलियन डॉलर चल रही है। और यहां पर दोस्तों बॉन्ड की जो मार्केट कैप है वो चल रही है ओनली 26 करोड़। आप यहां से अंदाजा करेंगे बोन के अंदर कितना पोटेंशियल या कितना स्पेस जो है वो यहां पर मौजूद है कि अगर इसका भी मार्केट कैप 2 बिलियन डॉलर तक पहुंच जाता है तो इसका प्राइस एक्चुअली कहां तक चला जाएगा। द रीजन is कि इसकी जो सप्लाई है वो बहुत कम है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 25 करोड़ इन्होंने सप्लाई शुरू में रखी थी, लेकिन फिर बाद में इसको और भी कम रखा गया और 24 करोड़ रखा गया। रिसेंटली एक और अनाउंसमेंट यहाँ पर टीम ने करी है कि दोस्तों मतलब इन्होंने कुछ न्यू एनएफटीज बनाई, ठीक है, ERC 404 पर। ये न्यू एक कोड है इथेरियम का जहां पर एनएफटीज क्रिएट की जा रही हैं। तो वो शिबोशीज जो है वो सेल करने का टीम ने कहा है और कहा कि हम इसको सेल करेंगे। लेकिन मज़े की बात यह है कि टीम ने कहा है कि इसको सेल करने के बाद जो पैसा हमारे पास आएगा उससे not only Shiba Inu burn होगा, लेकिन एट the same time हम बोन को भी बर्न करेंगे। अब इसका मतलब ये निकल जाता है कि 24 करोड़ टोकन में से भी यहाँ पर बर्निंग होनी है, तो सप्लाई जो है वो और भी बोन की कम होनी है। इस हिसाब से बोन के अंदर एक बहुत बड़ा पोटेंशियल है, आप उसको जो है वो यहाँ पर ज़रूर देख लें। अच्छा, ये जो है Dogwifhat के नाम से जो कॉइन है, जिसकी वेबसाइट मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाई थी, ये आप देख लें ज़रा। इसको हम मतलब कोई बहुत ज़्यादा हल्के में भी नहीं ले सकते, ऐसा नहीं कह सकते कि ये जस्ट एक मीम कॉइन है और ये कुछ करने वाले नहीं है। Because एक तो ये है, आप देख सकते हैं कि रनर अप यहाँ पर करार दिया है इन्होंने सोलाना को, इथेरियम को बिल्कुल पछाड़ दिया, ये थर्ड नंबर पर आ रहा है। ये क्या कह रहे हैं कि ट्रांजैक्शन की पर सेकंड जो है वो सोलाना जो है वो इथेरियम से आगे है, लेकिन अकॉर्डिंग टू देम ये जो ब्लॉकचेन बनाने जा रहे हैं उसमें ट्रांजैक्शन पर सेकंड जो है वो सोलाना से भी ज़्यादा होगी। फिलहाल के लिए ये खुद जो है वो सोलाना की ब्लॉकचेन पर आए हुए हैं, लेकिन इस तरह की और भी चीज़ें हैं जिसमें ये सोलाना को भी पछाड़ने का कह रहे हैं कि हम उसको भी पीछे छोड़ जाएंगे। इथेरियम को तो ये याद ही नहीं कर रहे हैं। यहाँ से आप अंदाज़ा करें कि हम, मेरा ख्याल है कि इसके अंदर कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट्स, अगर ये डेढ़ डॉलर तक आ जाता है ना, एक डॉलर डेढ़ डॉलर तक, तो मेरा ख्याल है कि इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर देनी चाहिए। ये जो मार्केट कैप चल रहा है टू बिलियन का, ये अगर मार्केट कैप वन बिलियन डॉलर तक आ जाता है तो फिर तो अच्छी ही बात होगी। ये मतलब यहाँ पर अगर हमें मिल जाता है तो वापस ज़बरदस्त प्रॉफिट हम यहाँ से किसी भी वक्त बना सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।